हेलो एवरीवन, वेलकम टू बोजोन, मेंडिटेक, एंड आएम रभिंदर पाथक, गाइस, हर साल काफी इंडियन स्टुटेंट्स फॉरन कंट्रीज में MBBS स्टडी के लिए जाते हैं, उन कंट्रीज में से एक पॉपुलर कंट्री युक्रेन भी है, युक्रेन भी काफी इं उन की युक्रेन भी काफी इंडियन स्टुटेंट्स युक्रेन MBBS स्टूडी के लिए जाते हैं, तो बसबसे पहले उक्रेन की उनिवर्षिटी की बात करें, उकरेन की जितनी भी उनिवर्षिटी हैं तॉप की सायं मोर दें 100 इज उल्ड है और कुछ टॉप की medical universities 200 एबब years complete कर चुकी है तो ऐसे मैं आप समझ सकते हैं कि जितनी old university होगी उस university के faculty को उतना ही experience होगा teaching का और उस university से उतने ही students के batch pass out हुए होगे और infrastructure उतना ही अच्छा होगा युक्रेन की जितनी भी medical top की medical university है सबका infrastructure काफी अच्छा है और European standard का infrastructure है युक्रेन की सभी top medical university university, WHO, UNISPOR, MCI recognized है युक्रेन की सभी medical university की degree जितनी भी top की medical university है सबकी degree worldwide valid है तो इसका मतलब यह है कि अगर आप MBBS study अपनी उक्रेन से complete करते हैं तो उसके बाद किसी भी country में UK, US और भी other European country में आप जाना चाहते हैं practice के लिए तो उहां का जो भी licensee निचा है वो अपैर करने के बाद आप वहां पर practice कर सकते हैं युक्रेन की कोई भी medical university ऐसी नहीं है जो bilingual हो युक्रेन की सभी medical university international students को English medium में course provide करती है आपका entire MBBS course English में English medium में होता है इसके अलावा गाइस युक्रेन की जो tuition fees है वो काफी affordable है comparison to other European country युक्रेन में comparison to other European country आपको European standard की education affordable tuition fees में मिलती है और cost of living भी काफी affordable है comparison to other European country युक्रेन की सभी medical universities international student हो चाहे उनके local students हो सब को ही hostel provide करती है first year आप लोगों के लिए hostel mandatory होता है कि आप युक्रेन की एगर university में BBS study कर रहे हैं तो first year आप hostel में रहे उसके बाद काफी सारे students flats या apartment में move हो जाते हैं तो अगर आपको first year के बाद flat या secure है जैसे कि आपका hostel होता है इसके अलाबा गाइड्स युक्रेन में कोई भी security और safety से related आपको कभी कोई problem नहीं होती युक्रेन में किसी भी तरह की कोई racism नहीं है युक्रेन के लोग काफी warm and polite होते हैं युक्रेन के लोग 90% एबब educated हैं इसी वजह से युक्रेन में crime rate भी का सब्सक्राइब करते हैं युक्रेन की जहां पर काफी सारे sports club है वगर आपको जिस भी game में इंट्रेस्ट है आप उस sports club में जोइन कर सकते हैं transportation की भी कभी कोई problem नहीं होते है युक्रेन में आप लोगों के लिए युक्रेन में 24-7 transport अभी लेवल होता है आपको रात को भी लेट नाइट भी कहीं आना जाना है तो टैक्सी और युक्रेन के लिए युक्रेन की आपके लिए सुटेवल है और यह सारी चीजे अबाउट युक्रेन स्टी और युनिवर्सिटी आपको डिटेल्स में जाना है तो आप मुझे डिरेक्ट कॉल कर सकते हैं वी आर बोजोन मेडिटेक हम अपने स्टुडेंट्स को एडविशन के साथ साथ में से कि क्लासेज भी प्रवाइड करते हैं तो अगर आप चाहते हैं कि हमारे त्रू एडविशन ले साथ में से कि क्लासेज भी आपको प्रवाइड हो तो आप मुझे डिरेक्ट कॉल कर सकते हैं हमारी सारी डिटेल्स वोजोन मेडिटेक की सारी डिटेल्स डिस्क्रिशन बॉक्स में मैंशन है तो आई होप गाइस कि ये वीडियो आप लोगों के लिए झाल